जै मातादी नवरातर में लॉंग का परियोग आपके भागे को पूरी तरह से बदल कर रख सकता है क्योंकि नवरातर के दिनों में तंत क्रियाएं भी होती हैं पूजा पाठ होता है और बहुत तरह के टोने टोटके भी होते हैं लेकिन आप चाहते हैं कि जीवन में एकदम से सकात्मक रूप से बदलावाए तो लॉंग का छोटा सा प्रयोग देख सकते हैं और माता रानी का इंतजार तो पूरे वर्स रहता है क्योंकि माता रानी जैसे ही आती है इस बार वो घोड़े पर सवार होकर आ रही है लेकिन वो उनके आने से जीवन में आनंद भर जाता है ख इस भोग लगाए जाते हैं और कुछ खास प्रयोग भी किये जाते हैं पहले दिन मा सैल पुत्त्री की अराधना होती है दूसरे दिन मा ब्रहमचारिनी की अराधना होती है और तीनों लोग उनके सामने नस्त मस्तक हैं तीसरे दिन मा चंद्र घंटा की अराधना होती है इनके घंटे की धोनी सुनकर बिनासकारी सक्तियां ततकाल ही चली जाती है चौथे दिन मा कुसमांडा की अराधना होती है मानेता है इनकी हसी से ब्रह्मान उत्पन हुआ था पांचवे दिन मा इसकंद माता की अराधना होती है और देवा सूर्च संग्राम में देपताओं का सेना पती मनाया गया था कार्ती के कुमार को और वो उन्हीं की मा है छटे दिन मा कात्याईनी की पुजा होती है और साथमे दिन मा काल रात्री भगवती का बिक्राल रूप है आठमे दिन महां गौरी ज आई जाती है लेकिन आज हम बात कर रहे हैं इस नवरात्र में लॉंग के प्रयोग से कैसे आप अपने गरहों को बेहतर कर सकते हैं जीवन की हर परिसानियों से बाहर निकल सकते हैं आपको तो पता है नौ रूप देवी के नौ गरहों को कंट्रोल करता है सूरे चंद्रमा अंगल बुद्ध गुरु सुक्रसनी राहु और केतु की सांती होती है तो ऐसे में चलिए हम जानते हैं लॉंग का वो खास परियोग जिसको कर लिया जाए तो मा की कृपा बरसने लगती है आपके जीवन की सारी बिंगन बाधाएं परिसानिया समाप्थ हो जाती हैं मादुर्गा चांद की तरह चमकने वाली पूरे जगत में ब्याप्थ और काल का नास करने वाली हैं रिद्धि सिध्धी को देने वाली हैं तो सबसे पहले बात करेंगे लॉंग का वो कौन सा परियोग है जो आपके जीवन के हर परिसानी को हर कश्ट को समाप्थ कर देता ह एक बात याद रखिएगा अगर आप चाहते हैं पूरे जीवन में आपको कभी भी सत्रू विरोधी आपका कुछ बिगार न पाए तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिए इस नवरात्र से आप माता रानी को दो लॉंग अर्पित करना सुरू कर दीजिए यानि रोज दो ल रोधी कुछ नहीं बिगार पाएंगे और सही समय पर आपकी आँखे खुल जाएगी और आप उससे बश निकलेंगे यही तो माता रानी का आसिरवाद है तो यह तो थी एक सिंपल सा परियोग अब हम एक छोटे से परियोग की बात करेंगे देखिए कभी-कभी क्या होता ह है आपकी बहुत सारी ऐसी मनुकामनाएं होती हैं जो लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है संतान की चाहत है नोकरी की प्राप्ती की कामना है सिग्र विवाह की कामना है बहुत सारी कामनाएं होती है तो भौतिक सुखों को भी कामनाएं होती है तो उन कामनाओं की पूर तसा बिना टूटा फुटा हुआ देखें देखें लीजेगा अब इन लॉंग को लाल धागे के सहारे बांध कर माला बना ले पुरूस हैं तो माता रानी के चर्नों में रख दे महला हैं तो पहना दे छे महने के बाद इसको मिट्टी में दबा दीजे बहते वे जल में योग लेकिन जीवन के बहुत सारे ऐसे कस्ट हैं जो हटने का नाम ही नहीं लेते कभी कभी क्या होता है आप बिद्यार्थी हैं आप बड़े हैं कोई भी हो सकते हैं अब आप चाहते हैं कि आपका जीवन के हर कस्ट समाप्थ हो जाए हर कामना की पूर्ती हो जाए जो प्यार कर गया है पैसे नहीं मिल रहा है घर बनाया घर का सुक नहीं है बहुत तरकी चीजह होती है जीवन में परिसान करके उलजा के रख देती है तब एक पान का पत्ता ले लीजे उस पर दो लॉंग पीछे की तरफ लॉंग का पत्ता है ना चिकना साइड नीचे कर दे दुखों का नास कीजिए बिना पीछे मुले घर आजाए हर मनोरत पूरी होगी अब साधी बिभा की बात कर ले कई बार क्या होता है साधी हो लाग प्रियास कर रहे है रिष्टे आते हैं तूट जाते हैं तैप होकर भी नहीं होता हो रहा पसंद नहीं आ रहा है जोड़ी उम्रे 27 साल है और आपका बिवा नहीं हो पार आप चार हैं आपका बिवा हो जाए तो 27 लॉंग ले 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 आठाइस साल है तो 28 लॉंग ले ले आपकी जितनी उम्रे है उतना ही लॉंग लेना है हर एक लॉंग को बांध बांध कर लाल धागे के सहरे माला बनाईए मातारानी को पहना दे छे मेहने के बाद मिट्टी में दबा दे या चलते वे पानी में प्रवाहित कर दे आपकी मनो कामना पूर्ण हो जाएगी तो लॉंग के परियोग से खुल जाती है बंद किसमत के ताले और ये सिंपल सा परियोग है इसको आप किसी भी धिन कर सकते हैं आपकी समस मनो कामना पूरी हो जाएगी वैसे तो नवरात्र में बहुत सारे परियोग किये जाते हैं और उन परियोगों में एक और परियोग होता है धन की प्राप्ती के परियोग अब बिना धन का जीवन कोई जीवन ही नहीं है अब धन नहीं आएगा तो भला आपको सुकसाधन कहा से मिलेंगे आप अपनी लाइब को बेहतर कैसे करेंगे कैसे आप अच्छे से जीएंगे कैसे आप खाना खाएंगे तो धन के प्राप्ति के लिए नवरात्र के दिनों में छोटा सा परियोग कीजिए लगातार तीन दिन तक करना है आप उसी नुसार दिन चुन लीजिए पान के पत्ते पर दो लॉंग रखकर चिकने साइट पर रखिएगा पीछे साइट नहीं रखिएगा पीछे साइट हमने टोटका के लिए कहा था अब जो आप मां को पूजा में अरपीट करेंगे तो चिकने साइट पर अच चाहें तो पूरा कपूरा खुझ भी खा सकते हैं कोई दिक्द नहीं है तो ये सिंपल सा प्रयोग है और यह जो आप अरपित करेंगे ना लगाता रती नीन तक सामके समय कीजिएगा सामके समय जब Wildlife आप दिया बाती करते हैं साममे उस समय कीजियेगा एक और बात मातरानी के सामने आप दिया जरूर जलाएएगा और चाहें तो कपुर के साथ लौॉप लौउघ它िफिये पूरे जरूर डालें तो लाल धागे की बाती कोगी और उसमें दो लौंग ढालकर जलाएगा। तुबह में भी साम में भी एक तो नकात्मक उड़ जाएं समाप्त होगी माता रानी की क्रिपा बरसेगी और जीवन के सारे कस्ट दूर हो जाएंगे सारी परिसानियों का नास हो जाएगा तो इस नवरात्र में आप एक और चीज का ध्यान रखेगा तमाम प्रयोग तो आप क क्योंकि यह समय फाइदा उठाने का है अगर लंबे समय से कोई मनोकाम ना आपकी पुर्ण नहीं हो पा रही है तो एक पान का पत्ता लें उसको उल्टा रखें दोनों हतेली पर दो लॉंग रख दें और बहते वे जल में प्रभाहित कर दें और बोले है मेरे दुर्भाग करें तो दिल से किजेगा क्योंकि दिल से की हुई प्रियोग दिल से मांगी हुई जो आप उनसे कोई वीविस मांगते हैं वो जरूर पुरी होती है तो जब भी प्रियोग करने बैठें पूर्ण तया भगवान से जुरिए आत्मा को परमात्मा से जोड़ दीजे और फिर देखिए आपको कैसे हातो हात रिजल्ट मिलते हैं नवरात्र के नो दिन बहुत पवित्र होते हैं और किसी भी दिन एक लाल रंग का कपड़ा पे एक लॉंग रख कर देवी मां को समर्पित कर दे वैसे तो आपको रोजी दो लॉंग अर्पित करना है उनको और परसाथ के र करेंगे या करेंगी मातारानी को उस लॉंग को उठा कर आप 24 गंटे कम सकम रहने दीजेगा उसको बांद दे एक ही बार बांद दिएगा दो गांट मत लगाईएगा कपड़े में लपेट ले और चोटा सा कपड़ा लीजे बांद कर आप इसको कहीं भी घर में छिपा कर अनवारी में तिजोरी में या पुझा स्थान पर भी आप रख सकती हैं आप इसको रख दीजे यकीन मानिए पूरे साल ये गांट जो है न ये आपके बुरे किसमत को दूर भगा कर आपके भागे को पुरी तरह से आपके पक्ष में बांद देता है तो हम आपसे विज़ा है करे हम आपसी विड़ा लेते हैं